एम कॉलेज बाड़ी में ब्रच्छा रोपड कारिक्रम हुआ संपन पेंड पौधे जीवन का आधार हैं हम सबको इस पर विचार करने की जरूरत है हम तभी सुरच्छित रह सकते हैं जब पेंड पौधे सुरच्छित रहेंगे इसी लिए जागरुक बनिये पेंडों को काट आपने से बचिये और अन्य लोगों को भी जागरुक करिये यह बात तहसील छेत्र के परगना मुख्याले बाड़ी में इस्थित एम कॉलेज के सचिव एड़़ोकेट एमेस फरीदी ने ब्रच्छा रोपड कारिक्रम के दोरान लोगों को प्रुसाहित करते हुए कही आग प्रकत का हमारे लिए एक ऐसा वर्दान है जो हमें जीवन जीने के लिए आकसीजन देता है इसलिए हमारे महाविद्याले दोरा प्रतेक माह 101 पेंड लगाये जाएंगे साथ ही महाविद्याले में अध्यनरत बियड़वा डियलेट के छात्र छात्राओं को प्रतिवर्ष एक एक पेंड लगाने के लिए अपील की गई है कारिक्रम के मुख्यतित दानिस एजुकेशनल गुरुप के प्रबंधक मिर्जा इसरार बेग रहे इस मौके पर तारिक सिद्धे की संतोस्तुमार सेहनूर जेबा रुबीना हमारे पॉलेज एम बाड़ी सिद्धोली में आज हम लोगों ने स्ताफ के साथ मिल करके वर्षा रुपड किया और ये वर्षा रुपड का कारिक्रम हम लोग एक शिजूल बना करके हर महीने एक रेट हम लोगों ने फिक्स कर रखी है और हम लोग इसको जरूर करते हैं और हर महीने का एक हमारे कॉलेज का टार्गेट होता है कि 101 पॉलेज लगाए जाए जो हमारे कॉलेज के स्टाफ और जो स्टुडेंट्स यहां पे लिये बेटी सी औरस के हैं उन से हम लोग इसका फिड़बैक देते हैं कि उन्होंने ये पॉधे कहां पे लगाए और हर एक पेड़ जो जरूर लगाए जाए झाए तो इस तक तरीचे से एक स्टूर बना करके हम दूख कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने पैरेवारन में जदा से जदा पेड़ लगाए और जदा से जदाधा आकसिजन में जैसा कि आप लोग देखी रहे हैं यह आक्सिजर्ण की बहुत जादा कमी हुई COVID-19 में तो अगर हमें यह प्राकर्टिक रूप से मिलदी रहे और हम लोग हेलदी रहे तो हो सकता है कि बहुत से बिमारियों में हमारा सर्वाइवल हो जाए इसमें तो बताने कि कुछ जरुवत है नहीं कि पेड़ लगाने से क्या फायदे है सभी को पता है लेकि जरुवत इस बात की है कि हर आदमी ये सोच ले कि मेहने में उसको कम से कभी एक मेहने में एक पेड़ लगाना है यही मैं संदेश देना चाहता हूँ और मैं अपने स्टुडेंट से अपील करना चाहता हूँ कि जो टार्गेट हम लोगों ने एक महने का दिया है उसको वो जरूर पुरा करके इस भारत मुल्क को भराबरा बना दे